सो दोस्तों, हमारे इस एजुकेशन सिस्टम में हमने 12 साल स्कूलिंग कर ली और उसके बाद 4 साल कॉलेज जाकर के कर ली engineering, और हम सभी ने कॉलेज में लिया था civil engineering, तो हम क्या बन गए? हम बन गए भैया civil engineer. आपकी भी यही कहानी है, मेरी भी यही कहानी है। और civil engineering के बाद हमको क्या चाहिए होता है? हमको चाहिए होता है भैया अच्छी जॉब, नहीं तो फिर भैया फैमिली बिजनेस है तो बिजनेस को कंटिन्यू करना होता है। ये इतना सिंपल सा प्रोसेस है, बड़ा आसान लग रहा है ना, लेकिन इतना आसान होता नहीं है। हम civil engineer बन तो जाते हैं, लेकिन जो जहां से हमारा करियर शुरू होता है, जॉब या फिर बिजनेस, वहां तक पहुंचने में आता है एक बहुत ही बड़ा स्किल गैप, जो कि आज हमारे इस एजुकेशन सिस्टम का एक छोटा सा फ्लॉ है, जिसको ठीक करने की जिम्मेदारी बिल्कुल सिविल गुरुजी ने ली हुई है। और आज के इस पूरे वीडियो में हम ये समझेंगे कि ऑन साइट ऐसी कौन-कौन सी प्रैक्टिकल चीजें होती है जो यदि आपने एक बार सीख ली तो आप इस बड़े स्किल गैप को बहुत ही आसान तरीके से पूरा कर सकते हैं और बड़े आसान तरीके से civil engineer से डायरेक्ट जॉब या बिजनेस पर पहुंच सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपको क्या समझना पड़ेगा कि कैसे पहुंचा जा सकता है, कैसे पहुंचा जाएगा, ये सारे इंजीनियर्स द्वारा। ये सभी इंजीनियर्स ने जिस तरह से अपनी स्किल गैप को पूरा करने के लिए स्टेप वाइज पूरी ट्रेनिंग ली, स्टेप वाइज प्रैक्टिकली चीजों को सीखा, आप भी सीख सकते हैं और बड़ी आसानी से इन सभी इंजीनियर्स जैसा अपने करियर पे आगे बढ़ सकते हैं, जॉब पा सकते हैं या फिर बिजनेस अपना स्टार्ट कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट इसमें समझना यह है कि ये होगा कैसे, और आज इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि कौन-कौन से स्किल गैप को हम पूरा करने वाले हैं और कौन-कौन सी ऐसी ट्रेनिंग है जिसको सीख करके, उस स्किल्स को सीख करके आप अपने करियर पे आगे बढ़ सकते हैं। तो सबसे पहले गाइस ये समझना है कि स्किल सीखना कौन से जॉब पोस्ट के लिए। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, सबसे हमारा स्टार्टिंग जॉब पोस्ट है साइट इंजीनियर, उसके ऊपर बढ़ते हैं senior engineer, quantity surveyor, billing and planning engineer, project manager. तो आप एक्सपीरियंस के बाद बनेंगे, नहीं तो या फिर आप एमबीए करके जा सकते हैं। लेकिन गाइस ये कोई भी जॉब पोस्ट में आप अप्लाई करते हैं और एप्लीकेशन पर ही आपको स्किल्स रिक्वायर्ड होती है। जैसे कि साइट इंजीनियर के लिए आपको क्या क्या आना चाहिए, यही कंपनी आपसे चेक करेगी। यदि आप खुद इंटरव्यू ले रहे होगे यार तो आप वही चीजें पूछोगे ना जो आपकी रिक्वायरमेंट होगी, आपकी कंपनी की रिक्वायरमेंट होगी। ये तो नहीं पूछोगे कि उसकी रिक्वायरमेंट क्या है जो जॉब इंटरव्यू देने आ रहा है, आप तो अपनी रिक्वायरमेंट पूछोगे। तो ठीक इसी तरह से ये पूरा स्किल जॉब का मैट्रिक्स है जो कि आपको ये एक्सप्लेन करता है कि किसी भी जॉब पोस्ट का आपका करियर गोल हो तो उसके लिए आपको क्या-क्या सीखना चाहिए। तो इसका डिस्क्रिप्शन में मैंने डिटेल लिंक दे दिया है और भी अधिक जानकारी उस पर है, तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक पर जाकर क्लिक करें और इस पूरे डिटेल्स को डाउनलोड कर लें ताकि आपको यह पता चल जाए हर जॉब पोस्ट के लिए कौन-कौन सी स्किल्स कंस्ट्रक्शन कंपनी डिमांड करती है। ये हो गई हमारी प्रैक्टिकल स्किल्स। अब यदि आपको आर्किटेक्चरल या फिर सॉफ्टवेयर के फील्ड में जाना है तो आप आर्किटेक्चरल डिजाइनिंग चूज करते हो, या फिर आप स्ट्रक्चरल डिजाइनर बनना चाहते हो, प्रोजेक्ट प्लानर या फिर स्टार्टअप वगैरह करते हो, तो उसके लिए भी कौन-कौन सी स्किल सेट चाहिए वो भी इस स्किल जॉब मैट्रिक्स में मेंशन किया गया है। लेकिन आज का जो हमारा मेन पॉइंट है कि चाहे कोई भी जॉब पोस्ट हो उसकी तैयारी किस तरह से करें, तो उसके लिए मैं आपको बताना चाहूंगा कि सिविल गुरुजी के जो कॉर्पोरेट ट्रेनर्स की टीम है, देखो यार सिविल गुरुजी 7 जून 2018 को स्टार्ट हुआ, पिछले पांच साल से हम देश के लगभग हजारों इंजीनियर्स को ट्रेन कर चुके हैं और उनके करियर के उस मुकाम तक पहुंचा चुके हैं जिसके वो रियल में हकदार थे, और बहुत सारे लोग उसी प्रोसेस में लगे हुए हैं। हमारी टीम प्रोफेशनल कॉर्पोरेट एक्सपर्ट्स जो सालों से कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में काम किया है, बहुत सारे इंटरव्यू लिए, उनको पता है कि भैया क्या पूछने से हम हायर करते हैं बच्चों को। इसी वजह से हमने वही ट्रेनिंग मॉड्यूल्स लाइन अप किए जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में डायरेक्ट काम आता है आपके। तो देरी ना करते हुए समझते हैं उस पूरे स्किल ट्रेनिंग की डिटेल्स को जो कि आपको इस सिविल गुरुजी के ट्रेनिंग के दौरान सीखने को मिलेगा। तो सबसे पहला हमारे स्टेप वन होता है लेआउट, क्योंकि कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट का पहले ही काम शुरू होता है लेआउट से। तो सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन डे के बाद टाउनशिप और सेंटर लाइन लेआउट करना सीखते हैं। भैया बड़ा सा एक लैंड का एरिया है, यदि आपको प्लॉट की कटिंग करनी है, प्लॉट्स की मार्किंग करनी है तो कैसे करेंगे, उसके लिए टाउनशिप लेआउट आप सीखते हो। और उसके बाद सेकंड पार्ट में क्या सीखते हो, सेंटर लाइन लेआउट, एक प्लॉट की मार्किंग हो गई। अब जो भी आर्किटेक्चरल प्लान आया है उसको देख करके फुटिंग की मार्किंग करनी है आपको पूरे के पूरे प्लॉट एरिया में, तो उसको कैसे करते हैं वो आप सेंटर लाइन लेआउट से सीखोगे। तो गाइस ये पूरा का पूरा पार्ट दो महीने की प्रैक्टिकल ट्रेनिंग सिविल गुरुजी ने डिजाइन की है आपको जॉब रेडी बनाने के लिए। यदि आप बिल्कुल भी इंटरेस्टेड हैं और यदि थोड़ा सा भी डिटेल जानकारी चाहते हैं तो 9111001234 हमारी टीम का नंबर है। एक बार फोन उठाओ, बात जरूर करो यार। ये लेना ट्रेनिंग ज्वाइन करना नहीं करना अलग बात है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है यार किसी काउंसलिंग टीम से बात तो करो, अपनी प्रॉब्लम शेयर तो करो। हो सकता है वो आपको ऐसा सॉल्यूशन दे दे जिसकी हेल्प से आपको ट्रेनिंग भी ना ज्वाइन करना पड़े और आपको करियर में ग्रोथ भी मिल जाए। मैटर ऑफ द फैक्ट है, ज्वाइन करना ना करना मैटर नहीं करता यार, मैटर ये करता है आप एक बार बात करके देखो टीम से, हो सकता है आपका करियर चेंज हो जाए। पार्ट टू, स्टेप टू में हम सीखते हैं एस्टिमेशन। एस्टिमेशन हम सीखते हैं एक सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर के हेल्प से, that is central government DSR, Delhi schedule of rate. क्योंकि भैया अब हर स्टेट का अलग अलग लॉज है, अलग अलग कंडीशन, हर ड्राइंग अपने आप में अलग है, लेकिन हमको क्या एक ऐसी कौन सी चीज है यार जिसको सीख के हम पूरे इंडियन नेशनल लेवल पर चीजों को कवर कर पाए, वो क्या है, DSR, Delhi schedule of rates, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशंस के हिसाब से हम एस्टिमेशन को स्ट्रीमलाइन करते हैं। हम sub structure parts, foundation part, super structure part, finishing part, door window, उसी के साथ साथ फाइनल बीओक्यू, क्योंकि एस्टिमेशन का फाइनल रिजल्ट क्या है, एस्टिमेशन तो स्किल है जो आपने सीखी, लेकिन कंपनी को उसका फाइनल रिजल्ट क्या चाहिए, बीओक्यू, बिल ऑफ क्वांटिटी चाहिए। कंपनी आपसे बोलेगी एस्टिमेशन आता है, तो आप बोलेंगे हाँ सर एस्टिमेशन आता है, ठीक है तो बीओक्यू बना के दो। तो बीओक्यू आपको आता है कि नहीं? यदि आपके मुंह से निकल गया हाँ मुझे एस्टिमेशन आता है, तो आपको बीओक्यू बनाना आना चाहिए। सो गाइस इस पार्ट में एस्टिमेशन का पूरा ए टू जेड पार्ट हम कवर करते हैं, पूरे प्रोजेक्ट को सॉल्व करते हो आप, एक प्रोजेक्ट का डिटेल पे एस्टिमेशन बनाते हो और उसी प्रोजेक्ट को ही आगे कंटिन्यू करते हैं। हम आगे देखेंगे और कौन कौन सी स्किल्स है। और डेली प्रेजेंटेशन होती है आपकी प्रीवियस क्लास की। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने डे वन में स्टार्ट किया, डे वन में फॉर एग्जांपल आपने टाउनशिप लेआउट किया, तो जैसे आप डे टू में आओगे तो आपको प्रेजेंट करना पड़ेगा सामने बोर्ड पे आके कि आपने क्या क्या सीखा, और जो सामने आपके फ्रेंड्स बैठे होंगे, इंजीनियर जो ट्रेनिंग ले रहे होंगे, वो आपसे इंटरव्यू क्वेश्चंस करेंगे। तो हमारा मकसद आपको केवल ट्रेनिंग देना नहीं है यार, हमारा मकसद है आपको एक ऐसा स्किल सेट देना, प्रोवाइड करना है कि आप जिंदगी में कभी भी जॉब लेने के लायक हो, आप खुद की पर्सनैलिटी ग्रो करो। तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट मैं बताता हूं जो मेरे साथ अपने करियर के स्टार्टिंग फेज में हुआ कि मुझे चीजें आती तो थी लेकिन प्रेजेंट नहीं कर पाता था। सेम आप लोग के साथ भी ऐसा बहुत होता होगा, अगर होता है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि यार आता तो है प्रेजेंट नहीं कर पाते। तो ऐसे बहुत सारे फ्लॉ सिस्टम की हमको जानकारी थी क्योंकि हमने बच्चों के बहुत इंटरव्यू लिए हुए हैं, इसी वजह से हमने अपने ट्रेनिंग में हर चीज को इंक्लूड किया हुआ है। ये डेली प्रेजेंटेशन क्या बोल रहा है कि भैया आप आता है अच्छी बात है, लेकिन उसको प्रेजेंट तो करो। आपको पूरे दो महीने की ट्रेनिंग में हम इतना प्रैक्टिस करवाते हैं कि आप इंटरव्यू बैठ कितने साउंड निकलता है आपका, आप इतने अच्छे तरीके से इंटरव्यू देते हैं कि इंटरव्यू ही खुद सोचता है यार ये बंदा कितना स्ट्रांग है यार, कैसे इसको इतने कम उम्र में इतने स्किल सेट के साथ इतना अच्छा वो चीजें प्रेजेंट कर पाता है। तो ये मैटर करता है आपका डेली प्रेजेंटेशन। ये हम हर डे होता है, हर दिन पूरे दो महीने डेली प्रेजेंटेशन चलता है। जो हमारा थर्ड पार्ट है that is AutoCAD. AutoCAD में हम सीखते हैं डिटेल पे फंडामेंटल्स ऑफ ऑटोकैड। ऑटोकैड तो यार कमांड वगैरह तो सीखना पड़ेगा। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट है वर्किंग प्लान कैसे बनाते हैं, लेयर्स और भी कमांड्स में कैसे काम करते हैं जो एडवांस कमांड्स है, ड्राइंग का एलिवेशन एंड सेक्शन ड्राइंग कैसे बनाते हैं, गवर्नमेंट बाय लॉस के हिसाब से सबमिशन ड्राइंग और ब्रिक वर्क का लेआउट कैसे करते हैं। देखो ऑटोकैड फिर से अगेन स्किल है। कंपनी पूछेगी ऑटोकैड आता है, आप बोलोगे हाँ सर ऑटोकैड आता है। अब पूछेगी ठीक है चलो सबमिशन ड्राइंग बना दो, तो ये प्लॉट का एक क्लाइंट है इसका सबमिशन ड्राइंग बनाओ। आप बोलोगे सर सबमिशन ड्राइंग तो नहीं आता, ऑटोकैड आता है। ऑटोकैड स्किल है, स्किल मैटर नहीं करता, उसका रिजल्ट आप प्रोड्यूस कर पा रहे हो कि नहीं वो मैटर करता है। तो यही सिविल गुरुजी आपको सिखाता है। ऑटोकैड सिखाते हैं लेकिन रिजल्ट क्या है, सबमिशन ड्राइंग बनाना, वर्किंग ड्राइंग बनाना, वास्तु के हिसाब से प्लानिंग करना, गवर्नमेंट बाय लॉस के हिसाब से प्लान को सेट करना, ये सारी चीज आती है कि नहीं, ये हम आपको सिखाते हैं। नेक्स्ट फेज में हम आपको सिखाते हैं quantity survey, market survey of materials and making report. अब यह मटेरियल्स के बारे में, मटेरियल कहां मिलता है? आपके घर पे नहीं, घर पे नहीं मिलता भाई, मार्केट में मिलता है। तो पहले हम आपको मार्केट विजिट के लिए भेजते हैं कि भैया जाइए मार्केट में, पता तो करिए कौन सा मटेरियल क्या रेट है। इससे सिर्फ मटेरियल नहीं पता चलता यार, इससे आपकी ना फिर से पर्सनालिटी ग्रो होती है। आप जा करके कम्युनिकेट कर पाते हो, आप जा करके नेटवर्किंग करते हो। जब आप किसी भी कंपनी में जॉब पे जाओगे तो ये सारी चीजें आपको हेल्प करेंगी। जब आप जाकर के मटेरियल सप्लायर से नेटवर्किंग करोगे, मार्केट का रेट लोगे, सारी चीजें समझोगे, तब आपको पता चलेगा हाँ यार मैं अपने ना धीरे धीरे ग्रो कर रहा हूं। इसी वजह से सिविल गुरुजी से द्वारा ट्रेंड इंजीनियर दो महीने बाद ये फील करता है यार अब मैं रियल इंजीनियर बन पाया। इसी के साथ साथ आपको रेट एनालिसिस, वो भी करंट मार्केट रेट के हिसाब से आपको डेली सिखाया जाता है इस क्वांटिटी सर्वे रेट एनालिसिस के प्रोसेस में। पूरे मटेरियल्स की क्वांटिटी के साथ साथ रेट एनालिसिस का भी आपको स्किल सेट यहां पर बताया जाता है quantity survey and rate analysis के पार्ट में। आगे बढ़ते हैं इसके स्टेप में, that is bar bending schedule BBS। इसमें आपको डिटेल पे ड्राइंग पढ़ते हुए किस तरह से फुटिंग से स्टार्ट करके पूरी बिल्डिंग की फिनिशिंग तक का फुटिंग हो गया, कॉलम हो गया, बीम, स्लैब, स्टेयर केस, यदि पाइल, पाइल के कुछ अदर भी सिखाते क्योंकि हो सकता है भैया पाइल आ जाए कहीं पर, तो आप तो ये नहीं बोलोगे सर पाइल तो पढ़ाई नहीं, तो पाइल हो गया, पाइल कैप हो गया, ठीक है, छज्जा हो गया, इसी स्टेयर केस हो गई। इस तरह के और भी अदर अदर जानकारी आपको बार बेंडिंग शेड्यूल के पार्ट पे मिलती है। अब देखो एक प्रोजेक्ट हमने उठाया था, ठीक है, टाउनशिप लेआउट सीखना है उसका, फिर उसका एस्टिमेशन बनाया, एस्टिमेशन बनाने के बाद ऑटो कैड पे उसका पूरा सबमिशन ड्राइंग, वर्किंग ड्राइंग का लाइनअप सीखा, उसके बाद क्वांटिटी कैलकुलेट किया मटेरियल्स का, फिर उसके साथ साथ ड्राइंग पढ़ते हुए बार बेंडिंग स्टील कैलकुलेट किया। देखो आपका प्रोजेक्ट कंप्लीट होते जा रहा है ना, धीरे धीरे आप पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट करते जा रहे हो और आपको पता भी नहीं लगेगा, दो महीने में आप एक परफेक्ट इंजीनियर बन जाओगे। लेकिन आपको करना क्या है, फोन उठाना है, कॉल लगाना है 9111001234 पे टीम से बात करना है और पूछना है कि आप एक ट्रेनिंग कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है। आगे क्या सीखते हैं आप, highway and surveying by AutoCAD, ठीक है, हाईवे की सर्वेइंग सीखते हो भैया डिटेल पे, क्योंकि यदि आपको एक अच्छा प्रोजेक्ट मिल गया, टाउनशिप मिल गया, तो बिल्डिंग के साथ रोड तो होगा ना यार, तो वहां पर सर्वे कैसे परफॉर्म करते हैं, ठीक है, प्रोफाइल लेवलिंग क्या होता है, लैंड लेवलिंग क्या होता है, कंटूर मैपिंग क्या होता है, ठीक है, कटिंग फिलिंग कैसे कैलकुलेट करते हैं, जो भी ऑटो लेवल से पॉइंट्स लेते हैं उसकी मार्किंग कैसे करते हैं, उसको ऑटो कैड पे कैसे लेकर के आते हैं, बहुत सारा चीज है। तो वो सारी चीज आप कैसे सीखोगे, ये सारी चीजें आपको डिटेल पर पढ़ाई जाती है, सिखाई जाती है, ठीक है। रोड का टीसीएस, टिपिकल क्रॉस सेक्शन, ये रोड के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, उसका क्रॉस सेक्शन को समझना, क्रॉस सेक्शन को रीड करना, तो ये सारी जानकारी आपको मिलती है। तो अब आपके पास क्या होगा, प्रोजेक्ट और कंप्लीट हो गया और एट the end आपको बिलिंग सिखाया जाता है, जो कि अगेन इंपॉर्टेंट पार्ट है। प्रोजेक्ट एग्जीक्यूट होते हुए आ गया, चेकलिस्ट तो कर ही रहे हैं हम, पूरे पार्ट में चेकलिस्ट कर रहे हैं ए टू जेड, काम हो रहा है तो क्या चेक करना है, काम के बाद क्या चेक करना है, हर एक चीज सीख रहे हैं। और एट the end billing आपको सिखाया जाता है, आइटम वाइज कॉन्ट्रैक्ट बिल आपको यहां पर सिखाया जाता है। और जैसे ही आप बिलिंग का पार्ट कंप्लीट कर रहे होते हैं अपने स्टेप सेवन में बिलिंग वर्क के लिए, तो उसी के साथ साथ आखिरी के विद इन अ वीक में आपको इंटरव्यू प्रिपरेशन की तैयारी करवाई जाती है, क्योंकि भैया इतनी सारी चीजें हो गई। और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, हर एक शेड्यूल और सेशन का आपको बनाना पड़ता है पोर्टफोलियो। यदि आप पोर्टफोलियो नहीं बनाएंगे तो ये तो पक्की बात है यार, आप यहां तो क्या किसी भी इंटरव्यू में सेलेक्ट नहीं हो पाएंगे, क्योंकि इंपॉर्टेंट है आप एक रेज्यूम लेके जाते हो यार, आपके एक रेज्यूम से उसको कैसे पता चलने वाला है आप क्या क्या आता है आपको। आप हम अपने इंजीनियर से पूरा पोर्टफोलियो बनाते हैं। सिलेक्शन रेशियो क्यों ज्यादा, इसी वजह से, क्योंकि इंजीनियर हर एक स्किल जो आपने देखा, बिलिंग, सर्वेइंग, बीबीएस, उसके बाद मैं बात करूं तो क्वांटिटी सर्वे, ऑटो कैड, एस्टिमेशन, सबका पोर्टफोलियो बनाते हैं डिटेल पे, ताकि जब वो इंटरव्यू में बैठे तो भाई बात करने के लिए कुछ हो और इंटरव्यू को लगे यार ये तो बड़ा साउंड बंदा है यार, इसके पास तो बहुत सारी चीजें हैं, उसके बाद इसको प्रेजेंट भी करना आता है, पोर्टफोलियो बना करके लेके आया है, तो यार ये रखने लायक बंदा है, ये पावरफुल बंदा दिख रहा है। अभी जस्ट पास आउट हो, जस्ट पास आउट में इतनी सारी चीजें कैसा कि दो महीने का ट्रेनिंग कर लिया आपने, इसी वजह से। तो यदि आपको ये सारी स्किल सेट का फायदा उठाना है तो इंजीनियर सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, आपको इस ट्रेनिंग शेड्यूल में ज्वाइन करना पड़ेगा, जो कि सिविल गुरुजी की दो महीने की ऑफलाइन प्रैक्टिकल ट्रेनिंग है ये, जहां पर आपको फर्स्ट मंथ नौ से एक क्लास लगती है और सेकंड मंथ दो से छह बजे तक क्लास लगती है। उसके साथ साथ हर महीने की पहली तारीख को नया बैच चालू होता है, एवरी मंथ एक नया बैच चालू होता है जो कि अभी चालू ही होने वाला है। तो और सिर्फ और सिर्फ बीस इंजीनियर्स ही हम लेते हैं एक बैच में, ना बीस से ज्यादा ना बीस से कम। तो आपको यह ध्यान देना है कि यदि ट्वेंटी इंजीनियर्स के लिमिटेड बैच में यदि आपको आना है तो आपको अभी फोन लगा के टीम से बात कर लेनी चाहिए, बात करो, फिर उसके बाद बैचेस के बारे में अवेलेबिलिटी पूछ लेना, आपके लिए सीट बची है कि नहीं। इंडिया के अलग अलग लोकेशंस में हमारे ऑफलाइन ब्रांचेस रन होते हैं, उसके बारे में मैं आपको जानकारी दूंगा। और यदि आप दो महीने की ट्रेनिंग करते हैं तो कौन कौन से जॉब पोस्ट में अप्लाई करने के लिए आप एलिजिबल हो जाते हैं, Site engineer, senior engineer, quantity surveyor, billing engineer, आप फ्रीलांसिंग भी वर्क करना चालू कर सकते हैं और कॉन्ट्रैक्टरशिप भी चालू कर सकते हैं यदि आपने इस दो महीने की ट्रेनिंग कर ली तो। यही आपका रिजल्ट है। यदि आप अपने करियर में इस अलग अलग छह जगह जाना चाहते हैं तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है to get your first job, वो है सिविल गुरुजी के ऑफलाइन प्रैक्टिकल ट्रेनिंग। क्लियर है गाइस? और इस ट्रेनिंग में ज्वाइन करके आप अपने करियर को बड़े आसान तरीके से वहां तक पहुंचा सकते हैं जहां पहुंचाना चाहते हैं और उन स्किल्स को सीख सकते हैं जो कंपनी की रियल डिमांड है। आप ये जानना चाहते हैं कि इंडिया के कौन कौन से लोकेशन पर सिविल गुरुजी अवेलेबल है, तो मैं आपको बता दूं अहमदाबाद, औरंगाबाद बिहार, भिलाई, भोपाल, भुवनेश्वर बिहार, देहरादून, दिल्ली एनसीआर, द्वारका, इंदौर, जयपुर और इतना ही नहीं, इसी के साथ साथ कलकत्ता, लखनऊ, मथुरा, मोहाली, नागपुर, प्रयागराज, पुणे, रांची, हैदराबाद, साकेत और सिविल गुरुजी के और भी अदर ब्रांचेस है, उसकी सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इतना ही नहीं, इसके अलावा भी और सारी ब्रांचेस है। तो गाइज यहां पर आकर के आप दो महीने की पूरी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग सीख सकते हैं और जो भी कंटेंट मैंने आपको बताया, एक वीडियो में हर एक चीज सिखाना पॉसिबल नहीं है। और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यह है कि 65% फीस सिविल गुरुजी की आपको तब पे करना है जब आपकी जॉब बीस हजार या उससे ज्यादा की लग जाएगी, नहीं लगेगी तो आप पे मत करिएगा। और सिर्फ 35% फीस पे करके आप अपने करियर में वो स्किल्स इनबिल्ड कर सकते हैं जो कंपनीज की गाइस रियल डिमांड है। आपको चेक करना है, ये सारी चीज सीख के आपको जॉब लगेगा कि नहीं लगेगा। सबसे आसान तरीका बताता हूँ यार, कोई भी नियर अराउंड कंस्ट्रक्शन कंपनी जाओ, जो भी स्किल सेट मैंने दिखाई थी, ठीक है, उसका ब्रोशर डाउनलोड में दे दिया था मैंने, उसको लेकर के जाओ और पूछो कि सर यदि मेरे को ये सारी स्किल्स आ गई तो क्या आप मेरे को जॉब पे रख लेंगे क्या? आपको ये लगता है कि यार सिविल गुरुजी Training Institute है, वो तो बोलेगा ही आकर के सीखो, तो आप उनसे जाकर के पूछ लो, सबसे आसान तरीका। यदि वो कहता है कि हाँ यदि तुमको ये सब स्किल्स आ गई, तुमने ये सब अच्छे सीख लिया, ये रिजल्ट बनाना सीख लिया, तो मैं तुमको जॉब दे दूंगा, तो बिना कुछ सोचे समझे टाइम वेस्ट मत करना, आकर के ट्रेनिंग करना और जल्दी से जॉब पे लग के अपने करियर को आगे बढ़ाना। और यदि वो कह देता है कि नहीं इससे आपकी जॉब नहीं लगेगी, तो उससे पूछ लेना कि सर ठीक है फिर क्या करके लगेगी वो बता दो, मैं वो सीख के आ जाता हूं। क्लियर है गाइस? तो यार सॉल्यूशन हमको निकालना है, करियर हमको बिल्ड करना है, वो हमारे ऊपर है। मैं आपसे बस इतना ही कहना चाहता हूं, सीखना तो पड़ेगा, चाहे आज सीखो चाहे कल, अभी सीखो चाहे जब आपका मन करे, लेकिन सीखना तो पड़ेगा गाइस। मैं ये नहीं कहता यार हमारे पास ही आ जाओ, एक ही ऑप्शन है, आपको जैसा सीखना है, आपको अपने सीनियर से सीखना है, सीनियर से जाके सीख लो, फ्री यूट्यूब यूनिवर्सिटी से सीखना है वहां से जाकर के सीख लो, आपको कहीं पर इंटर्नशिप करके सीखना है वहां जाके सीख लो, लेकिन मेरे दोस्तों सीख लो यार, क्योंकि ना बहुत मीम्स हो गए सिविल इंजीनियर्स के बारे में, अब नहीं चलने वाला, बहुत मीम्स हो गए। सीख जरूर लो, अपने करियर पे आगे बढ़ जाओ। मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करना चाहूंगा। और यदि आप हमारे थ्रू आकर के हमारे साथ सीखना चाहते हो तो उससे अच्छी बात और कोई है नहीं। उसके लिए आपको क्या करना है, फोन उठाना है, कॉल लगाना है 9111001234 पे, अपने करियर पे आगे बढ़ना है। और यदि आपको हमारी मेहनत पसंद आती है तो लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। और यदि आपको रेगुलर वीडियोस और भी इंटरेस्टिंग कंटेंट चाहिए तो बेल का आइकॉन जरूर दबा देना। और ट्रेनिंग ज्वाइन करने के बाद यदि आप अच्छे से आगे बढ़ते हैं तो इन सभी इंजीनियर्स जैसा आप अपने करियर पे आगे बढ़ सकते हैं और उस मुकाम तक पहुंच सकते हैं जो आपका ड्रीम होगा या फिर होने वाला होगा, या फिर बहुत सारे लोग तो पहुंच भी चुके होंगे। सो इंजीनियर्स, मैं आपसे बस यही कहना चाहूंगा, वक्त है, वक्त रहते काम कर लो, क्योंकि यदि वक्त सिखाएगा तो बड़ा दर्द होता है। सो इंजीनियर्स, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में इसी जोश और इसी जुनून के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। और करना है खास, करना है खास तो चलो हमारे साथ सिविल की बात गुरुजी के साथ। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।